वीदा पिपल में हम भारत के लोग में जो मीटिंग चलती हैं उसमें कहिवार ऐसे जोसीले नौजवान और कहिवार ऐसे जोसीले बुजरूर यानि बुड़े भी जो युवाओं से कम नहीं होते वो ऐसी बात करते हैं कि सुभाचंद बोस की तरह हमको करांती करनी चाहिए सुभाचंद बोस की तरह हमको लड़ना चाहिए तो हम जीतेंगे तो मैं उन सब को यह बता दूँ के वीदा पिपल जो कंसेप्ट है वो कॉंस्ट्रूशन अफिंडिया के ऊपर है और कॉंस्ट्रूशन अफिंडिया बाव साब ने बनाया है बावा साब ने जितने भी एडिटेशन किये उनमें कहीं कोई भी हिंसा नहीं है और उन्होंने कोई हिंसा के लिए जगे अस्थान बताया नहीं है वो लोग कहते हैं कि हमको हतिया रखना चाहिए Constitution of India कहता है कि हतिया रखना चाहिए बहुत साइड लोग लेते हैं अपनी स्वक्षा के लिए चोलों से डखेतों से स्वक्षा के लिए ले सकते हैं उसमें कोई मना यह नहीं है वो आपका राइट है तो उसमें किसी को कुछ कहना भी नहीं है मगर हमारा जो जितना भी आंदुरन है वो बुद्ध के समय बहुत अच्छा एजू के सन। पर आधहतला है बुद्ध ने क्या किया बुद्ध ने सब को पढ़ाया और एक दुनिया का पहला संग बनाया और जीत गए तो कासी रामजी ने क्या किया कासी रामजी ने सब को इखटा किया और समझाया तो आगे बड़े हम तो हमारे जो महापुरुसें संत कबीर हैं या रविदास हैं या गुरुनानक हैं या चोखा मिला हैं या सतनाम हैं या दुर्बलनाथ हैं क्या किया उन्होंने, उन्होंने कहा के संगत में रहो, संगती करो, साथ रहो, एकटे रहो, और जगाया उन्हें जागरित किया, तो हम बचे रहें। लड़ते रहो, देते रहो, सबूत, वो बात की बात है, तो उसको ऐसा किया गया, कई लोगों ने कहा के सुवाश्चन बोश की तरह होना चाहिए, मैं आपको ध्यान दिला दूँ कि भारत सरकार में सुवाश्चन बोश का कोई हिस्सा रहा नहीं है, आजादी के बाद सुवा सुवाश्चन बोश के नाम का कही कोई सरकारी कायक्रम होता नहीं है, नहीं उनका जरंदिन धुम नाम से मना जाता है, नहीं उनका मरंदिन का पता है, नहीं उनकी कोई सताब्दी होती है, नहीं उनके कोई आईजी बिसन होते हैं, नहीं गौर्मेंट उनका कोई नाम लेती तो जो लोग हिंसा से और हिंसा की तरफ बढ़ना चाहते हैं या हिंसा की तरफ सोचते भी हैं उनको अपनी सोच बंद कर देनी चाहिए अगर वो भगवान बुद्ध या बावासाव अमेटकर का सम्विधान या जो मामेवर साब कासी राम का काम करने का तरीका या जो दो होना है सम्विधान के नियनों के तहत इखटा होना है देश आपका है जमीन आपकी है जायाद आपकी है सब कुछ आपका है अपने अधिकार लेने के लिए इखटे होने में कोई दिक्कत नहीं है मगर हिंसा को पूरी दुनिया बरदास नहीं करती हिंसा का आदमी को जानव सम्मिधान कहता है कि आपने ठीक किया है वैसे ही अगर आप हिंसा करेंगे तो अगर आप हिंसा करेंगे तो हिंसा को दवाने के लिए सम्मिधान यह राइट देता है कि आपको जेल में डाल दिया जाए आपके खिलाफ एफाइयर की जाए या जाता हिंसा करते तो आपको गोल है हिंसा का फायदा हम ऐसा अल्प संख्यक को होता है जो संख्या में कम होते हैं बहु संख्यक का जो फायदा है वो हम ऐसा फायदा जो होता है वो शांती में होता है आप याद कीजिए जो भारत के अंदर अंग्रेजों को यहां से हटाया गया था उसमें हिंसा करने वाले लो यह आप जैसे विदेशी सामान था उसका उन्होंने वहिसकार किया वैसे ही आप देखें कि आपको किसकिस आंदुरन में करना है जिससे कि चीजें आपके फियर में होती चली जाएं तो यह आंदुरन करने के सांति पूरवक्त तरीके होते हैं यही अपनाने चाहिए जब कालाराम मंदर में आंदुरन किया था तो कोई हिंसा कांदुरन नहीं किया कर सकते थे वो लोग उनके साथ थे मगर वो जानते थे कि हिंसा कांदुरन हमेशा नुकसान पहुचाता है हर चीज को इसलिए कालाराम मंदर में वह जख्मी भी हुए मगर उन्हें हिंसा नहीं की और हिंसा की नहीं कभी उन्होंने सिंगल वर्ड भी कहा नहीं तो जो लोग यहां आते हैं मंच पे वो इस वीडियो को देखें जो नोजवान हमारे यह सोचते हैं कि हिंसा से कोई रास्ता निकलता है वो हिष्टी दे उठा के देखें, बावा साब की देखें, गुरु रविदास की देखें, कविदास की देखें, बगवान बुद्ध की देखें और जो भी चीज़ें जहां जहां घटी हैं वो देखें या भारत का आंदुलन देखें कैसे भारत के आंदुरन में ऐसा योग आंदुरन चला कर जीत हासिल की कैसे भारत के आंदुरन में जो आंदुरन चलाया उसमें किस तरह से क्या-क्या चीज़ें मोड लिए और कैसे लिए वही अगर नियम आप अपनाएंगे तो वो बहुत बढ़िया रहेंगे और उससे बहुत जल्दी आपकी जीत होगी आपकी मांगे पूरी होगी सरकार आती रहेंगी सरकार जाती रहेंगी आप इखटे हो जाईए फिर आपको कोई दिक्कत आएगी नहीं धन्यवाद कर दो जाएगी आपकी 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 झाल, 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 झाल